स्कूल मोटो उदेश देह सिवा बर मोहे एहे शुब कर्मन दे कब हूँ ना तरू दस्वें पाशा चिरिगुर गोविन सिंग जी दे कतना नू अमली जामा पहनाऊं दे हुए उनना दी महान सक्षियत नू समर्पत कर देया गुर्द्वारा अस्थापन कमेट्टी सेक्टर बाई चंडीगर्दी सरप्रस्ती हेट 13 अप्रैल उनिसोच पिंजानू चंडीगर्दे सब तों पहले सेक्स स्कूल शीरिगर्गोबिन सिंग सीनिर स्केंडी स्कूल दी नी सेक्टर बाई विच एक किरायदे कमरे विच राख के मूड बनने आ गया फिर सेक्टर पैंती चंडीगड विखे छे एक कड़ जमीन लेके स्कूल दी नवी इमारत दी उसारी किती गई स्कूल दे फांडर मेंबर्स ने अपनी मेहनत लगंग ते द्रिड इरादे नाल स्कूल नो उचाईयां ते पहुचाया स्कूल विच विद्यार्थियां दी सक्षियत नो बौधिक, सरीरिक, वलवलियां पर पूर ते चंगे नागरिक बनाउन ले उच्टम सिख्या देन दा परबंद भी किता जेस करके 1972 विच स्कूल नो अपग्रेड कर देन हायर स्केंडरी दा दरजा मिलिया ते फिर उस सब जब देन भी आया जदो 1987 विच स्कूल नो सीनियर स्केंडरी स्कूल दी मानता भी प्रापत हुई ते बहुत सारे भी द्यार्थिते अधियापक हुन ताक वी सादेनाल जुड़े हुए हन इस तो इलावा 2018 विच गुर्द्वरा असथापन कमिट्टी अते मैनेजर कमिट्टी द्वारा नमे ब्लॉक दी उस सारी शुरू करवाई गई जो के आज बहुत ही वदिया नमिया तक्निक की सहूलता नाल परपूर तेन मंजला इमारत दे रूप विच स्थापत हो चुकी है असी परमात्मा के अरदास कर दे हां कि स्कूल चड़दी कलाच रहन दियां और बुलंतिया नो चोहे वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते चंडीगर्दी समुर्मूर संस्था चंडीगर्गुर्दारा स्थापन कमेटी जेडी की तकरीबन सतर बतर साल दा इतिहास इस शेर दे विच बना के तुरी है जिते तार्मिक खेतर दे विच उपलबदीयां हासिल कीती है साड़े पुराणे मेंबर साहिबान जिना विच परदान सकतर अके समुर मेंबरा ने जो अपनी सोच मताबिक उस तो बार एविद्यक अदारे स्थापत कीते चंडीगर्दा सब तो पहला सिख स्कूल जड़ा है जिदा की नौ सीरी गुर्गोबिन सिंग सीनिर स्कूल सापत कीता खेतर जो पड़ाई दे विच ता उपलबदियां है गियाने उदे नार नल खेड़ा दे विच चायो होकी होए वॉली बॉल होए या खोको होए उना दे विच साथे बच्चेया ने पूरी इंडिया दी टीम उरी प्रिजेंटेशन दी तियां साथे राजपाल जो इंडियन होकी टीम दे कप्तान रे इंदर जी चड़ा और कहीं बच्चे इदे नार नल जो अज दे यूग दे विच जो बच्चियां दा रुजान है फैशन दी दौड दे विच या ग्लैमर दी दुनिया दे विच उदे विच भी साथी इक बच्ची हरनास संदू जिनने मिस यूनिवर्स दा खिताब हासिल कीता है अते अज सानु एमान है के एक नवी उपलब्दी जो स्कूल ले रहा है एक मल्टी पर्पस हॉल दे विच जी दे विच असी आस कर दे हैं कि बच्चे अपना होर जो टैलेंट है उस स्टेज दे चड़के अपनया योगदान ए स्कूल इसी तरह बरकरार रखेगा साड़ी आस है के चंडिगर गुर्द्वारा स्थापन कमेटी सिर्य गोविन सिंग सीनिर स्केंडरी स्कूल इसी तरह गुरु साफ दी बक्षिशा नाल ते साड़े स्टाफ दी मेंनत नाल अगे तें तों में चंड आस कंडिग कोल इस वर्णी तरह टूं तो प्कम इंग इस उनाल इस यह रूड़ को आफ द तों हो अबस्टाफाट इस नाल इस थिद्टेप टोजब इस भुर्ट इस वार्ट श्ड़ान रखेगा साफ ब्टगेंड को फित रूल इस पौन बग्परा इस प्रूल अजाइ in different fields from academics to sports today we all talk about activity based learning but the founder members had this idea from the very beginning the school has earned a name in the tri city because of its excellence in the field of academics and co-curricular activities it is the school where quality education is being given along with the ethical values the expert of group of the school is all due to the efforts of the management and the staff i have been fortunate to be associated with sardar gujo singji science who inherited the legacy from his grandfather and whose vision he is taking forward the school has now become a very modern aesthetically appealing school which is challenging but will later on produce students who will go on to be worthy citizens of the country free thinkers and will serve the society it was founded on the pious day of besakhi the most auspicious day of birth of khalsa in the sacred memory of sarwans dhani 10th the school provides a well-established infrastructure for the students right from grade pre-nursery to 12th it covers a hoping area of six acres in the city beautiful spacious classrooms up to mark laboratories and a well-equipped library for the students huge playgrounds and open lush green space is conducive to real physical growth of the blossoming children the school is leaving no stone unturned in its mission to provide a healthy physical emotional and academic growth of the children the main aim of the school is to provide quality education to its students and inculcate moral values among them the day at the school commences with the morning assembly which includes part and ardas kada parashad is prepared in the school on the auspicious day of sangrand every month and distributed among the students and staff the school intends holistic growth and development of the students so it provides facilities for various games and outdoor activities number of competitions such as rongoli making turban tying poster making salad making etc the school has got well planned and established units of ncc and nss the school students work selflessly to identify the needs and problems of the community under the motto not me but you number of activities such as cleanliness drives tree plantation drives blood donation camps the school has produced some shining stars in the field of sports mrs rajpal singh the former captain of indian hockey team and an arjuna awardee mr inderji singh chadda mr jasvinder singh and mr buljeet singh have shown their excellence in the field of hockey mrs guraleen chahil is another feather in the cap presently she is a flight lieutenant not only in the field of sports the school students have excelled in academics also mr kunwarpi singh was chandiga topper and secured all india rank 58 in j e mains 2020 mr neil aryan gupta secured all india rank 10 in j e main advanced in the year 2018 he did his btec from iit bombay the esteemed principal of the school mrs pramindajit man has been leaving no stone unturned to embellish the school's all-round development by her persistent and untiring efforts along with her hard work and innovative ideas the dedicated teaching as well as the committee non-teaching staff and all the budding students of the school are fully aligned with the principal's way of working out things successfully hello everyone the experience here at school has really been transformative it has been an incredible journey for my daughter the school provides learner-centric environment for the young minds that helps them shape their prospective future as i reflect back on time i would like to express my heartfelt gratitude for the invaluable experiences mentorship and the support provided by the staff and teachers over here at school the institute will always hold a cherished spot in our memories thank you so much i am my rithika varma rashq sewa yojna 2019-20 rashupati samman prapt honne pere apni school shri guru gobind singh senior secondary school sector 35 janigarh ka harddik dhaniwaad karna chaatati hoon ke school principal shri matthi parminderjit ma'am aur unki team nne mujhe is karakram ka hissa bana ya mahi batana chaoongi ki mahi aipani schooling 2016 me isi school me puri ki aur aaj department of anthropology panjab vishwit dalai me apni phd karayi hoon is school me nss yani national service scheme ki do units hai jokai samaji karayi kareo me apni mahatpun bhoomay ka nibhaa rhea hai svevak nss program officer ke mark darshan ke anndar samad sewao ka karayi karayi hain jiske madham sewe apni skill development or community development ka kama karayi hain school pure vrsh samajji karayi hoon me jura rhetta hai aur rashq sewa yojna ke volunteers ko taras raha hai mai school ke vidyarathiyo se apeil karna chaatati hoon ki wo rashq sewa yojna se jude kar desh me apna mahatpun yogdaan de jayind dhanyevaad we are to serve we are to serve we are to serve we are to serve we come to serve